हेलो दोस्तों राजवन सिंग महली प्रोपटी गुरुकुल चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है और आज का जो टॉपिक है उन लोगों के लिए है जो लोग इन्वेस्टर हैं पर मोटर हैं कोई छोटी-बोटी प्रोपटी लेके उनको अगे टुकडों में बना के खैब्वेती है तो उसके लिए नक्षा जो है बहुत इंप्रोंटन जता है तो मैं आज आपके साथ डिक्शे के बारे में बात करऊंगा ये हर्यारा में किसी ने प्रोपरटी ली है और उसका जो इन्होंने नक्षा बनाया है वो बड़े जीव ढंक से बनायां अनुनने य मैं यह चाहता हूँ यदि यह इसकी बजाए यह बन जाता नक्षा तो यह सारे इसमें सेलेबिल्टी भी है जो वह बढ़ जाती मतलब वेस्टेज कम हो जाती सबसे पहले यह नोट कर लो के बहुत लोग वेस्टेज को वेस्टिंग बोलती है पड़े लिखे लोग भी अक्व है इसको ठीक कर लो यह अक्विजीशन दोता है और इसमें जो मैं यह कहता हो वेस्टेज होती है वेस्टिंग नहीं होती तो इसमें जो दो डाइगराम है एक ही जमीन है लेकिन मैंने दो डाइगराम बनाई है एक तो नक्षा उन्हों ने ये बनाया है जो ये नीचे 220 फिट का इसका फ्रंट है रोड का और इदर 240 प्रउड के पिछ फिट रोड दे आगे पीछे प्ची फुट रोड दे यहीं बड़ीर ने यह शोटी भाने डीर आ है इसिती रोड तो शकाट डोवड निकल गई और यहे जो सारी बनामने सब्सक्राइब करें तो तीन नंबर यह आगी तीन नंबर का तीस इंटू साथ दो सब्सक्राइब तो अब इसमें देखने वाली बात क्या है या मेरे मताबत कि मैंने इसमें क्या है दोको इसमें कोई 50 पर दुकाने चलानी बड़ी मुश्कल है पहले बात तो है निकेए लोगों के पास सैकल होते थे लोगों के मास कोई ज्यादा साथ नहीं थे यदि आपके पास अभी कारें ट्रॉक के लोड के लोड के जाते हैं तो पची फुत रोड जो कहीं न कहीं छूटी वढ़ती है लंभे ट्रॉक के लिए लंबे ट्रॉले के लिए लिए लहां किये निक्षा बनारे कोशी यह बना ये 220 विट है और ये 380 मैंने ये तीन सौ पचासी फुट को ये अंदर जो है यह कम रहेगा तो मैंने 300 फिट तक इसको लेल गए 300 फुट में मैंने 12 फुट के हिसाब से 12 बारा बाई 15 के यह तो नहीं निकाली और यह सारी की सारी इसको में पार्किंग दी है टोटल पार्किंग दे दी और यह 220 और 1575 एक सो पंतारी फुट है यहां से लेकर यहां तक यह सारी मैंने पार्किंग चोड़ दी है तकरीवन तकरीवन यह सारी पार्किंग आ गई यह पार्किंग काफी ज़्यादा बड़ी अखुली बन गई है और यह में रोड होगी और यह जो इन्होंने यहां से लेवेल एरिया हो गया है सारा फ्रेंट को घ्यां कर गा सारे कारे और यह दुकाने इस तरफ हो गई तो इस इन दुकानों को यह पैदा हो गया के शामने गारी खड़ी करो जी सब्ज़िक और जो इसमें जो मेंने से लेवल जो निकाला है मतलब वेस्ट इस चो तो यह निकला है यह लेवन निकला है 750 तो यह 250 गज जम लेपे हमारे पाण से लेबर और यह जो ज़ल हो गयaufenाइब तो यह कुल मिला के यह हमारा सताही सो पचास गज जगह बन गý आ है और शेक 550 गज निकली है क्योंकि 1450 गज smile लेकिन इसमें कोई भी बेचने में प्रॉब्लम नहीं आएगी यह सारे का सारे ही जो अच्छे तरीके से कर लेंगे तो इसमें गॉवर्मेंट भी उनको जल्दी पर्मिशन्स दे देगी जो भी उन्होंने लिने मिल जाएगा इसमें शायद ना मिले पर यह जो चोटी बड़ी है ना इसमें शायद ना मिले प्रॉब्लम क्योंकि हो सकता मेजर उनका जो कर्टेरिया है वही चाली पंतारी फुट रोड़ का हो तो मेरा मतलब यह यदि आपको नक्षा प्रपर बनाना आता हो नक्षा बनाना आप सीख साते हो तो डेफिनिटली आपकी आप अपुनी जो वैल्यू है उसमें एडिशन कर लेते हो अपनी प्रपर्टी की वैल्यू में एडिशन कर लेते हो मैंने पहले भी बताया था कि राज्जस्तान में हमने 35 लाक की प्रपर्टी ली थी और 45 लाक रपर दे रहा था हमने जब उसको नक्षा बना के समझाया कि इसमें यह निकल सकता है तो वह पचासी लाकर पे-पे आ गया था तो इस तरीके से जिसमें बहुत आपको फैदा होने वाला है यह यह आपको यह नक्षा नाना थो यह हमारी ट्रेनिंग का पार्ट है हम यह ट्रैनिंग में ऐसे नक्षे एक नहीं हम दस् souvent बनाकर आपको समझाते हैं समझा के समझाते हैं तो ताकि आप जब नक्षा बना लेते हो तो डखिनेटली उसमें आपका लाव जेसे आप यह प्रोपर्टी है इसमें जितना वो पैसा बचेगा मैंने यह कहा है कि के यह जए प्रहुट्ट मेरे को दे दू बापिस जो इसमें तुकाने दी है उनको पैसे बापते रहे हुद में तो यह प्रोफटा पता नहीं इसका क्या लगे के क्या होगा तो लेकिन यह जो है सारे का सारा प्रेफिरेंश लोगे पैसे भी आप ज्यादा कमा सकते हूं थैंक यू बहुत जल्ब ने टॉपिक के साथ मिलूगा वीडियो शायर शेयर जुरू कर देना थैंक यू